नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका कोई बहुत विशेषतम क्वेश्चन नहीं है, बस ये क्वेश्चन है कि आगे का जीवन कैसा रहेगा, आगे के जीवन में कोई बड़ी अचीवमेंट है कि नहीं। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे विषयों पे आपको उत्तर मिलेगा। तो सर्वप्रथम मैं अपने तरफ से कुछ चीज़ों को बताना चाहूँगा। उसके पहले मैं इनका दूसरा पिक दिखाना चाहूँगा जिसमें स्थितियाँ और क्लियर कट रूप से समझ में आ रही हैं। तो ये रहा इनका दूसरा पिक जो कि मैंने इंक लगा के मंगवाया है। तो सर्वप्रथम देखिए तो इनकी फेट लाइन अति फलदायी, अति फलदायी भाग्य रेखा, जबरदस्त। ये भाग्य रेखा ने तो मुझे गजब का खुश कर दिया था, मज़ा आ गया, बहुत बेहतरीन भाग्य रेखा। और यहाँ पर से देखो ना, एक फशनुमा आकृति का भी निर्माण करते हुए नजर आ रही है। और अभी ये व्यापारी हैं जो कि इनके तली बता रही है, व्यापार करते हैं ये, और आने वाले समय में इनका व्यापार विदेश तक फैलने के भी काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं दिख रही हैं हमें, क्योंकि इनकी फेट लाइन के साथ फिश बन के सूर्य पर्वत की तरफ जा रही है। तो इस केस में क्या होता है कि आने वाले समय में ऐसे व्यक्तियों का व्यापार विदेश तक फैलता है। पहला चीज़ तो आपने ये देखा, ये इनकी पॉजिटिव चीज़ों के विषय में चर्चा कर रहा हूँ, फिर इनके क्वेश्चंस की तरफ भी गौर करूंगा। ये देखो स्ट्रॉन्ग फेट लाइन जीवन के लास्ट पीरियड तक, और यहाँ पर से एक फिश बनी है, थोड़ी मेरी ड्राइंग वीक है तो माइंड मत करना। ये चीज़ें आपको दिखी। अब उसके बाद अच्छे योग के विषय में जो मैं चर्चा कर रहा हूँ, इनकी सूर्य माउंट, इनकी सूर्य रेखा माउंट का तो मैं बाद में चर्चा करूंगा। एक सूर्य रेखा क्लियर कट है तो एक सोर्स ऑफ इनकम तो रहता ही रहता है, और यहाँ से बेहतरीन प्रॉपर्टी के बेहतरीन योग बन रहे हैं। तो यहाँ पर से प्रॉपर्टी तो आपको मिलना ही है, और आगे इनकी सूर्य रेखा बढ़ते हुए भी नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा नेम फेम मिलने वाला है। और बुद्ध रेखा देखो तो क्लियर कट इनके मंगल तक गई है। तो एक चीज़ यहाँ से एकदम क्लियर होती है कि अगर आपकी कोई फेट लाइन से निकल के बुद्ध रेखा ब्रांच बन जाए और वो मंगल क्षेत्र पर चला जाए तो किसी फैक्ट्री का स्टैब्लिशमेंट या फिर कोई बड़े उद्योग का आप उद्योगपति बन सकते हैं, या बड़े उद्योग का कार्य कर सकते हैं, या बड़े उद्योग आपके होंगे जिसके आधार पे आपको काफ़ी ज़्यादा धन कमाई के योग बनेंगे। और प्रॉपर्टी तो मूलतः बनती ही बनती है। और ये पॉजिटिव सेंस में योग के विषय में इस योग को भी मैं दिखाना चाहूँगा। बुद्ध पर ये खड़ी लाइंस आपको बहुत ज़्यादा तेज़ बनाती है अपने दिमाग से अपने व्यापार को करने के लिए, या फिर जो भी आप काम करते हो उसको बहुत तेज़ी के साथ आप कर सकते हैं। ये चीज़ें आपको देख ली। अब एक नेगेटिव विषय में भी चर्चा करूंगा मैं। ये तो राहु लाइन थी, लेकिन इस राहु लाइन ने काट नहीं पाया जीवन रेखा को, लेकिन 39 ईयर्स में, 39 ईयर्स में एक नेगेटिव एक्सपेंस के योग बने थे। तो कुछ पैसे फंसे होंगे या फिर किसी पर ट्रस्ट कर लिया गया होगा, उसका इनको फलित रूप से फलित नहीं हो पाया वो चीज़ जिस पर इन्होंने ट्रस्ट किया होगा, क्योंकि बृहस्पति शत्रु पक्ष में थोड़ी कमज़ोर हो रही है। इस केस में क्या होता है ना कि आप किसी पे ट्रस्ट कर लो, उसका पता है क्या ना आपको इफ़ेक्ट नहीं मिलेगा। It means कि आपको उसका यश नहीं मिलेगा। हो सकता है कि आपको धोखा दे दे आपके क्लोज मित्र या फिर आपके परिवारगण के कोई लोग। ये चीज़ें बहुत कॉमन होती है इस योग के रहने के बाद। तो ये एक टेंशन था, बाद बाकी आगे तो कोई दिक्कत नहीं थी, एकदम इनकी जीवन रेखा से भी देखो कुछ प्रोग्रेस लाइन बन रही है। आ रहा है वो समय भी इनका पूरा मैं कर देता हूँ, ये कब एज आ रही है ये भी मैं आपको बता ही देता हूँ। तो ये कुछ अच्छे योग थे इनके हथेली पर, और भी अच्छे योग है, जैसे इनके देखो तो मंगल पर्वत पे एकदम स्क्वायर बन रहा है, तो इसके विषय में पूर्णतः चर्चा करूंगा। बाद बाकी ग्रहों में तो बहुत ही अच्छी स्ट्रेंथ है। तो ये सब इनके हथेली पर अच्छे योग है जिसका इनको बेहतरीन फल मिलने वाला है। और ये बृहस्पति पर भी एक स्क्वायर बन रहा है, तो कहीं ना कहीं इस स्क्वायर से भी आपको बहुत ही गजब के फल मिलते हैं आपके जीवन पर। और यहाँ से भी देखो तो एक प्रबल स्क्वायर यहाँ से भी बनता हुआ नजर आ रहा है। और मंगल लोअर मार्च पर ना एक हल्का सा फिशनुमा आकृति पूरा, पूरा नहीं हुआ, ये पूरी हो जाएगी ना तो प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग इसके बहुत ही अच्छे फल देखने को मिलते हैं। तो फिलहाल ये परफॉर्मेंस स्टेज में हो सकता है आने वाले समय में पूरा हो। तो ये इनके हथेली पर कुछ बहुत बेहतर योग बन रहे हैं, बाकी और भी अच्छे योग है उस विषय पर पूर्णतः चर्चा करूंगा। तो अब तो मैं इनका प्रश्न को सुनूंगा। इनका प्रश्न था आगे का जीवन। देखिए एक जो तकलीफ था ना आपके थर्टी नाइन ईयर्स में नेगेटिव एक्सपेंस, इसके बाद की आपकी फेट लाइन गजब की है, बेहतरीन और एकदम लास्ट तक चली है। और यहाँ पर से जो इंडिकेशंस बन रहे हैं ना, ये प्रोग्रेस लाइन कहीं ना कहीं इस इंडिकेशंस को वेरीफाई करा रही है कि ये हो सकता है आगे चल के ये फलित हो। और तकरीबन आपकी अगर देखो तो मैं यहाँ से अगर 41, 42 इयर्स की एज में आपको कोई तरक्की मिलेगी और वहाँ से आगे भी तरक्की मिलते हुए नजर आ रही है। और एक तकरीबन 53, 54 इयर्स में एक बड़ी तरक्की है जो कि कहीं ना कहीं आपकी फेट लाइन भी बता रही है, जो कि बहुत अच्छे अमाउंट में आगे चल रही है। तो आने वाला समय आपके लिए काफ़ी उत्तम, कोई प्रकार की परेशानी नहीं। ऐसे इंसान की होती इच्छाओं की पूर्ति, करोड़ों के मालिक बनते देखते देखते, और इनका टर्नओवर करोड़ों का जरूर होगा, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। और आने वाले समय में और ये बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो ये इनका कुछ प्रश्न था, बाकी अब इनका पूरा पाम देखूंगा अच्छे तरीके से, क्या अच्छे खराब योग बन रहे उस पर चर्चा करूंगा। तो सर्वप्रथम मैं दूसरा पिक लाना चाहूँगा इनका। तो ये रहा इनका दूसरा पिक। देखो तो सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है, और सबसे बड़ी बात है गद्देदार अवस्था है। तो पूरा पूरा राजयोग कारक पाम है, सेवेंटी परसेंट फल आना है तो जीवन में कंफर्ट रहता है काफ़ी ज़्यादा। मध्यम एज के बाद सफलता मिलती है बहुत ज़्यादा। उसके बाद स्क्वायर पाम है तो वही मध्यम एज के बाद वाली आ गई, गुलाबी पाम है, तो क्या है ना धन को अट्रैक्ट तो करती ही करती है। उसके बाद देखिए तो इनकी थंब स्ट्रांग थंब है, तो ये ऐसे व्यक्ति किसी के अंदर काम नहीं कर सकते। प्रारंभिक समय में इनकी कुछ नौकरी थी तो कहीं ना कहीं ये कुछ मजबूरीवश इन्होंने करना पड़ा हो, क्योंकि वो मजबूरी मुझे दिख रही थी। लेकिन जैसे ये थोड़ा एस्टेब्लिश करते तो फिर ये व्यापार की तरफ ज़्यादा कंसंट्रेट करते हैं, और इनकी जो है ना इच्छा शक्ति एकदम प्रबल है, एकदम प्रबल, और तर्क शक्ति तो कमाल की आ रही है। और डिज़ायर्स की तो पहले कुछ करना भी है, फिर और भी कुछ करना है, फिर बहुत बड़े पैमाने पर बहुत बड़ा करना है, ऐसे इनकी सोच रहती है कि कुछ बहुत बड़ा करना है। और अपने लाइफ पर ये जो भी है अपने दम पर कोई विशेषतम सपोर्ट इनको नहीं मिलता हुआ नजर आ रहा है। और इनकी जो है ना लॉजिकल पार्ट बहुत अच्छी है, और उभार लिए हुए तो इस सम्मान की रक्षा कर पाएंगे आराम से।
फिर देखिए समझदारी की, तो इनफ समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी है, इनफ समझदारी है, लेकिन दस परसेंट इसका नेगेटिव फल आ रहा है बुध फिंगर का, जो कि कभी कभार निर्णय लेने में ये परेशानी क्रिएट करता है। तो निर्णय कभी भी ले तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से सोच के ले, क्योंकि आपके पर आप पर ट्रस्ट इश्यूज तो है, अगर आप किसी अपने पर ट्रस्ट करोगे उसका तो आपको फल नहीं मिलेगा, या फिर किसी पर भी ट्रस्ट करोगे दोस्त मित्र पर, तो कहीं ना कहीं मेरे द्वारा एक आपके लिए सजेशन रहेगा कि ट्रस्ट करें, ठीक है, सब बात सही है, आप ट्रस्ट करो, लेकिन थोड़ा सा ना पूरा पूरा केयर करके और कभी भी आंख बंद करके साइन किसी भी डॉक्यूमेंट्स पर ना करें। फिर देखिए इनकी हथेली पर खड़ी लाइन, तो क्या है ना, ये आपकी अच्छाई का परिचय करानी है कि आप काफ़ी अच्छे हो दिल से, आपके दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना है नहीं, आप हमेशा चाहते हो कि लोग बाग खुश रहें, अच्छे से रहें, और जिनसे मैं जुड़ा हूँ वो भी अच्छे से रहें, वो भी कमाएं, मैं भी कमाऊँ, सब खुश रहें। मतलब इनके में ईर्ष्या की भावना जल्दी नहीं देखने को मिलती है। जुपिटर फिंगर बड़ी है सन फिंगर से, तो लीडर बनने का इनको काफ़ी शौक था, और तीस वर्षों के बाद इनकी वो डेवलपिंग स्टेज में थी भी लीडरशिप क्वालिटी को लेकर, यहाँ पर से देख लो आप। फिर देखिए तो कैलकुलेटिव, कैलकुलेटिव तरीके से जीवन को जिएंगे, मेहनती बहुत है, स्ट्रेंथ बहुत अच्छा है इनमें, और सबसे बड़ी बात है बुध फिंगर भी बिजनेस प्रोस्पेक्टस से काफ़ी अच्छी बोल रही हैं, लेकिन थोड़ा निर्णय लेने में परेशान, जिसके विषय में आपको एक चेतावनी दे दी गई है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। मतलब करना यही चाहिए कि आपको एकदम ट्रस्ट नहीं करना है, चीज़ों को समझ के संभल के और दस बार वेरीफाई करके करना है। तो अब मैं इनका दूसरा पिक दिखाऊंगा जहां पर से योगों के विषय में चर्चा करूंगा। जुपिटर ठीक है, स्पेस अच्छी ली अमाउंट ने, लेकिन यहाँ पर से गड़बड़ ना आपके प्रारंभिक समय में तकलीफों को दर्शाती है, जो कि आपकी जीवन रेखा भी बखूबी बता रही है। मेनली तक अट्ठाईसवें साल तक तो प्रॉब्लम्स रहती हैं, उसके बाद से ठीक दिख रही थी, परोपकार वाले योग हैं तो व्यक्ति करना भी पसंद करते हैं, लोगों की मदद, सेवा भावी नेचर होता है। और दूसरे स्क्वायर आ रही है तो ये कहीं ना कहीं आपकी ऑथोरिटी पोस्ट की प्राप्ति करा रही है। ऐसे इंसान को बत्तीस साल तक इनका घर वर मिल जाता है, आगे इनकी छत्तीस के बाद इनकी ऑथोरिटी पोस्ट भी मिल जाती है, या फिर कंफर्टेबल इनकम जीवन पे बन जाती है। फिर देखिए यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती, और यहाँ पर से उभार का मतलब है कि मेहनत का साठ परसेंट फल मिल जाएगा, इसमें तो किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और ये जो इनके सैटर्न माउंट पर फिशनुमा आकृति का निर्माण होना है, ये जैसे जैसे स्ट्रेंथ वाली बनेगी वैसे वैसे ये देगा बहुत ज़्यादा पैसा, जीवन पे आएगा एकदम मान सम्मान। और ये फिश देखा गया है हंड्रेड वन परसेंट किसी भी हथेली को या फिर किसी अचीवमेंट वाले हथेली को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसे योग देखने को ज़रूर मिलते हैं। तो इसका स्ट्रेंथ आपके जीवन पे करेगा उन्नति, और इसकी पुष्टि करा रही है आपकी प्रोग्रेस लाइन। तो इस प्रोग्रेस लाइन का सफलता जो इतनी बड़ी ये दिखा रही है, इसका कुछ ना कुछ तो आपके लाइफ पर भी पड़ेगा ना सर। जैसे कोई बोलता है कि पपीता खाना बहुत फ़ायदेमंद है सेहत के लिए, तो इस चीज़ को आप कैसे मानोगे? एक लॉजिकल पर्सन इस चीज़ को कैसे मानेगा? जब वो उसको खाएगा और उसको उसका बेनिफिट प्राप्त होगा, एक नहीं सौ, तो उस चीज़ को वो मानने के लिए बाध्य हो जाएगा। तो ये जो प्रोग्रेस लाइन आपकी बनी और ये आपकी फ़िश बनी, तो मैं इस फ़िश को कैसे मानूँ कि अति फलदायी होगा, कि वो चीज़ें आपकी जीवन रेखा भी क्लियर कर रही है। आप सभी जानते हैं कि प्रोग्रेस लाइन अगर अच्छी अमाउंट में हो तो व्यक्ति उन्नति को जाता है, ये तो शत प्रतिशत सही बात है।
अगर बहुत उन्नति दिख रही है, बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन दिख रही है, तो कुछ और भी इंडिकेशंस होंगे उसको वेरीफाई करने के लिए या उसको पूरा करने के लिए, तो वो दिख रही है यहाँ पर। तो इस चीज़ को मानना एकदम अनुचित नहीं है कि आने वाले समय में आपका होगा बेहतर रिजल्ट आएगा इसके द्वारा। फिर देखिए इनके हथेली पर सूर्य, तो पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय सात, तो सन लाइन अच्छी है तो एक सोर्स ऑफ इनकम तो बना रहता है और ये बेहतरीन प्रॉपर्टी का योग बना रही है, बेहतरीन, मज़ा आ गया। एक नहीं एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी आपकी बनने की गारंटी हमारी है। शन बुध की अटैचमेंट है तो कहीं ना कहीं आपकी दिमाग को ये सूचक, दिमाग की ये सूचक बता रही है। तो शन बुध का अगर एक साइड शिफ्टनेस रहना तो कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति व्यापार में अच्छे होते हैं और व्यापार इनको करना भी चाहिए क्योंकि इनका दिमाग बहुत ज़्यादा चलता है और एक आप 10 से 9 बजे की नौकरी में इतना दिमाग नहीं लगा सकते क्योंकि आपके काम ही बहुत ज़्यादा रहेंगे। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें तो मुझे बता रही हैं। फिर देखिए इनके तले पर बुद्ध की खड़ी लाइन है, तो ये बेसिकली आपकी क्या दर्शा रही है, आपकी समझदारी को। तो अब एक बात आती है कि आपको एक रूम में बंद कर दिया गया, सोचना मेरी बात, आपको एक रूम में बंद कर दिया, आप कितना भी तेज हो कितना भी ताकतवर हो नहीं तोड़ पाओगे, आपका दायरा वहीं पर सीमित रह जाएगा, आपका जीवन कट जाएगा, पता चलेगा आप अपने आप को आगे बढ़ा ही नहीं पाए। तो ये योग अगर किसी गवर्नमेंट जॉब अधिकारी के हाथ पे रहता है या फिर कोई 10 से 9 ड्यूटी करने वाले हाथ पे रहता है तो ऐसा नहीं है वो तेज नहीं होते, लेकिन उस तेज़ी का ना वो यूज़ नहीं कर पाते। लेकिन बहुत केसेस में अब देखा जा रहा है कि लोग जॉब के साथ साथ व्यापार भी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसका उसको बेनिफिट मिल रहा है और जॉब छोड़ दे रहे हैं। तो वो विज़न होता है, वो विज़न आपके बृहस्पति से आता है, तो उस पर बाद में चर्चा करता हूँ, बहुत बड़ी बात हो जाएगी। लेकिन ये मैं बता रहा हूँ एक कि ये अपने व्यापार कर रहे हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं, तो अपने दिमाग को बहुत दूर तक ले जा सकते हैं, इतनी इनके दिमाग में क्षमता है। फिर देखिए इनके तले पर मंगल, काफ़ी प्रधान मंगल है दोनों, तो एनर्जी अच्छी रहेगी। और किसी भी कार्य कर, को करने के लिए ना एनर्जी काफ़ी, एनर्जी का होना बहुत ज़रूरी है। विदाउट एनी एनर्जी आप क्या कर पाओगे? एनर्जी तो बहुत ज़रूरी है, तो एनर्जी तो होना अति आवश्यक है। और दोनों ही मंगल प्रधान है तो फिर आपकी लॉजिकल आप ज़मीन जायदाद बना पाओगे। प्रॉपर्टी का योग हो तो फिर तो ये कंफर्मेशन वाली ही बात हो जाती है कि हंड्रेड परसेंट ऐसे लोग का प्रॉपर्टी एक से ज़्यादा बनता है। और मंगल प्रधान है तो फिर जल्दी कोई स्वास्थ्य की परेशानी भी नहीं आती है, जीवन कब कट जाता है पता भी नहीं चलता, और स्वस्थ जीवन। उसके बाद देखिए तो इनकी चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा, स्ट्रांग। तो चंद्र मंगल की प्रधानता हो जाए तो रियल एस्टेट के काम, होटल के काम, खाने के काम, पानी से जुड़ा हुआ कार्य, इन सारे कार्यों में बेनिफिट। तो ये चंद्र बहुत स्ट्रांग है, तो आपकी अच्छाई को भी दर्शा रहा है कि आप काफ़ी अच्छे हो, लोगों के प्रति कोई गलत भावना है नहीं आपकी। ये लोग दिल के बहुत साफ होते हैं, बहुत साफ। और आपको मिलता तभी है जब आपके दिल में किसी के लिए कोई प्रकार की गलत भावना ना हो। चार दिन शैतान का और सौ दिन इंसान का, बहुत बड़ी कहावत है, इस शायद आपने सुना हो या ना सुना हो, लेकिन ये जो बात होती है ना कि चार दिन अगर आप कुछ गलत कर रहे हो, लोगों को दिख रहा है कि आप गलत कर रहे हो, लेकिन आपका जो स्टार है ना वो आपको वो करा रहा है और आपको कोई दिक्कत नहीं आ रहा है, लेकिन ये आपको ऐसा लग रहा है लेकिन आपको दिक्कत आ रहा है। देखो मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको, आपकी भाग्य रेखा बहुत अच्छी है। आपकी, आप अगर गलत काम करने के लिए प्रेरित हो जाते हो ना किसी भी वजह से, वजह कुछ भी हो सकता है, तो कहीं ना कहीं जब तक आपके भाग्य का आपको फल मिल रहा है तो वो तो मिलेगा ही, लेकिन होगा उसमें क्या कि जो भाग्य आपका सौ परसेंट फल देता है अच्छे काम करने के बाद, वही भाग्य आपका पचास परसेंट फल देगा। लेकिन जब आपके सौ परसेंट में एक करोड़ लिख रहा है तो पचास लाख तो कमाओगे ना, तो जो दस लाख कमाते या जो पाँच लाख कमाते उसके लिए पचास लाख बहुत रहेगा। और वो यही सोचेंगे कि वो तो ख़राब कर्म कर रहा है फिर भी उसको पचास लाख तो मिल ही रहा है, मैं अच्छा कर्म करके दस ही लाख कमा रहा हूँ। लेकिन आप ये क्यों नहीं सोच रहे कि उसके भाग्य में एक करोड़ था, वो कमा पचास लाख ही रहा है। और जब इस इंसान का ख़राब समय आएगा जो कि गलत काम कर रहे हैं, उस ख़राब समय में वो पचास लाख क्या वो पाँच रुपये नहीं कमा पाएगा। समझ रहे हैं ना, पाँच रुपये नहीं कमा पाएगा। तो वही बात आती है, कर्म आपके हैं, सजा तो आपको इसी जन्म में मिलना है, तो वही सोच के करें। तो चंद्रमा इनका प्रधान है, इसमें कोई डाउट नहीं है, तो इंसान काफ़ी अच्छे हैं दिल के। और दूसरी क्या है ना, केतु मोन पर फिश बनता हुआ नजर आ रहा है, स्ट्रांग है, अभी फिलहाल वो प्रॉपर हुआ नहीं है, होगा तो आकस्मिक धन लाभ कराएगा प्रॉपरली होने के कगार पे। और फेट लाइन तो माइंड ब्लोइंग, ज़बरदस्त। और इस पर इंडिकेशंस का तो दस बार चर्चा कर दिया गया इस वीडियो में, मज़ा आ गया देख के, बेहतरीन फेट लाइन। शुक्र अच्छा है तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है। घरेलू ज़िंदगी में थोड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, बट लग्जरी का प्रॉपर साथ, साथ मिलता है, वाइफ काफ़ी सपोर्टिव होते हैं, बच्चे अच्छे होते हैं। और मनी की प्रबलतम योग बन रही है इनके हथेली पर, तो पैसे इनके पास आएंगे, इसकी तो गारंटी आ रही है, एकदम गारंटी। पैसे ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। उसके बाद ये शुक्र पे जो मनी की लाइनें बनी हुई है ना, ये कहीं ना कहीं आपको पैसे देती है, लग्जरी लाइफ का सुख देती है, पैसा जीवन पे आते हैं। और शुक्र प्रधान तो वाइफ का काफ़ी अच्छा सपोर्ट, घरेलू ज़िंदगी अच्छी चलती है, और फिर लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है। मतलब आपको दिक्कत के समय में भी आपके पास कहाँ से पैसे आ जाएंगे या कहाँ से आपका काम हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। लग्जरी की लाइन्स बन रही हैं। मंगल पर जो इंडिकेशंस है ना, ये इसने तो कमाल ही कर दिया। और ये जो अगर प्रॉपरली ये बनती है ना, फिलहाल थोड़ा सा कमी है इसमें, तो ये आपको देगी एक करोड़ में ज़मीन, बहुत बेनिफिट, बहुत ज़्यादा। फिर मंगल अच्छा है तो एनर्जी काफ़ी अच्छी रहती है। हाँ, एक प्रॉब्लम थी तो ये राहु लाइन विशेषता हम काट नहीं पाई, यहाँ पर से दिक्कत थी, तो थर्टी नाइन ईयर्स में बताया गया आपको। और जीवन रेखा इनके थी का एक अर्लियर प्रॉब्लम थी तकरीबन इनके चौबीसवें साल में, फिर इनकी जीवन रेखा स्मूथ थी, धीरे धीरे आगे ही बढ़े होंगे लाइफ पर। और ये जो भी इनकी फोर्टी टू ईयर्स की आयु होगी ना, उस समय से बड़ी प्रगति के योग है, एक तो तकरीबन फिफ्टी फोर में तो बहुत बड़ी, और आगे इनकी जीवन रेखा एकदम स्मूथ चल रही है, मंगल रेखा भी हथेली पर मौजूद है, तो कहीं ना कहीं आपकी दीर्घायु सेवेंटी फाइव ईयर प्लस आयु को सूचक ये कर रही है। फिर देखिए प्रारंभिक समय में थोड़ा दबाव रहा था, लेकिन फिर इनकी माइंड रेखा भी ना बली है, एकदम बली, एकदम स्ट्रेट माइंड रेखा वाले इंसान ना, फालतू की चीज़ें इनके दिमाग में नहीं चलती। और सैटर्न की पर जिनकी जा रही है हार्ट लाइन, और बैलेंसिंग डिस्टेंस अगर मैं निकालूं तो वो भी कमाल की आ रही है। तो ऐसे लोग का दिमाग है ना एकदम एकदम भटकता नहीं है। ये लोग एकदम कोशिश करते हैं कि अपने काम पर ध्यान दो, फोकस वहीं करो, और फोकस इनका वहीं रहता है। और सबसे बड़ी बात है, जिन आपका अगर आपके काम के प्रति फोकस है, लाख कष्ट आ जाए, कामयाबी मिलने से कोई नहीं रोक सकता। ये सारा सोच आपकी फेट लाइन ला रही है, क्योंकि आपके जीवन पे अच्छा होना है।
बहुत बेहतरीन। फिर देखिए इनकी फेट लाइन, क्या बताऊँ, मज़ा आ गया, लाइफ टाइम कोई दिक्कत नहीं, बहुत बेहतरीन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बुद्ध रेखा भी अच्छी बन रही है तो अपना कुछ उद्योग वगैरह का निर्माण कर सकते हैं। मनी ट्रायंगल प्रॉपरली बनी हुई है तो धन बचाने वाले हैं, धन कमाने वाले, धन आएगा भी आपके पास, क्योंकि धन रेखा बहुत अच्छी है। प्रॉपर्टी के एक अर्लियर भी एज था ये तकरीबन बत्तीस साल के बाद, और आपकी जो है ना फोर्टी फाइव के बाद भी बहुत अच्छा ही हो गए। तो आने वाले समय में आपके लिए होगा बढ़िया होगी प्रॉपर्टी की एकदम सुख, प्रॉपर्टी के सुख की प्राप्ति और हर एक चीज़ जो आप चाह रहे हैं, इच्छाओं की पूर्ति भी होने के प्रबल चांसेस हैं। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।